ये आपका वापस स्वागत है। मैं Vivek Bindra, founder CEO Bada business dot com. आज का वीडियो जिस जिसको बिजनेस चालू करना है, शुरू करना है, इस Case Study को पूरा देख लो, मजा आ जाएगा। क्यों? क्योंकि एक framework देने वाला हूं बिजनेस शुरू करने से पहले क्या किया जाता है। आज एक पूरी कंप्लीट Case Study, framework के पहले दो स्टेप हैं। वो दो स्टेप में एक है Internal और एक है External. जरा बात सुनिएगा ध्यान से। Internal क्या है? My unique signature strength. कोई भी बिजनेस चालू करना है या बड़ा करना है, उससे पहले देख लो आपकी यूनिक सिग्नेचर स्ट्रेंथ है क्या। और दूसरा, burning problem of the ecosystem, ये क्या है? ये External है। आपकी अंदर ताकत क्या है, बाहर बड़ी समस्या क्या है। अगर ये दो चीजें जुड़ गई, बिजनेस बड़ा करना आसान हो जाएगा। फिर समझिए मेरी बात, आपकी अपनी पर्सनल सबसे बड़ी ताकत कौन सी है, जरा उसके बारे में सोचो। और अभी तक मार्केट में कौन सी प्रॉब्लम बच गई है सॉल्व करने वाली, जरा उसके बारे में सोचो। दो चीजें जब जुड़ जाती हैं बड़ा कमाल होता है। हर Case Study में कोई एग्जाम्पल चाहिए होता है, तो आज भी मैं एक एग्जाम्पल लूंगा। और आज का Case Study होगा pre-school पे, Play School पे, नर्सरी School पे, छोटे बच्चों के School पे। छोटे बच्चों के School आजकल आपने देखे होंगे ना, फैलते चले जा रहे हैं पूरे भारतवर्ष में। दसियों पचासियों Franchise यूनिट्स आ चुके हैं जो अपने नाम की Franchise दे रहे हैं। पर मालूम External मार्केट के अंदर इनमें आपस में बहुत झगड़ा चल रहा है Franchisor और Franchise में। Franchisor कहता है मेरे को रॉयल्टी फी दो, मेरे को Franchise फी दो, मुझको Profit शेयरिंग करो। और Franchise कहता है Profit तो हो ही नहीं रहा। वो बड़ा परेशान चल रहा है। क्यों परेशान चल रहा है? क्योंकि बच्चे का जो Play School है उसमें फीस कितना मिलेगा? दो हजार रुपए महीना फीस मिलेगा। और एक आम छोटे शहर के अंदर तो दो हजार रुपए महीना होती है फीस। अगर पचास बच्चा भी हो तो बेचारे को मिलता ही टोटल एक लाख रुपया महीना है। अब वो एक लाख रुपए महीने के अंदर उसको अपनी फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट बाहर निकालनी, बच्चों पे थोड़ा स्टेशनरी पानी पे खर्चा करता है वो, वहां पे हाउस कीपिंग को तनख्वाह देता है वो जो आया वाया रहती है, टीचर की सैलरी होती है, किराए का जो Play School है उसके लिए किराया तो सबसे बड़ा खर्चा है और टीचर की सैलरी सबसे बड़ा खर्चा है। रोजमर्रा बच्चों को थोड़ा फ्रूट्स देगा, थोड़ा स्नैक्स देगा, थोड़ा बिस्किट देगा और जो मार्केटिंग एक्सपेंस करेगा नए बच्चे को लाने के लिए। जब मैंने ये सारे खर्चे जोड़े तो मेरी बुद्धि चकरा गई। अब वो बेचारा उसके अंदर Profit क्या कमाएगा, उसका आरओआई हो जाता है नेगेटिव। तो ये थी मार्केट की बड़ी प्रॉब्लम। इस मार्केट की बड़ी प्रॉब्लम को अगर ऐसे ही सॉल्व करो जैसे सॉल्व करते आ रहे थे तो चलेगा नहीं। करना क्या था, उस सॉल्व करने के तरीके को बदलना था। माय यूनिक सिग्नेचर स्ट्रेंथ. तो मेरे जो एक पार्टिसिपेंट थे एवरीथिंग अबाउट एंटरप्रेन्योरशिप के, क्षितिज, क्षितिज का जो पेरेंटल बिजनेस था, जो उनके पिताजी का बिजनेस था, वो था, वो किताबें छापते थे, वो बैग्स बनाते थे, वो टॉयज बनाते थे, वो मॉन्टेसरी इक्विपमेंट बनाते थे। वो उनकी अंदर की ताकत थी, Internal. दो बात का framework है मेरा, हमेशा framework याद रखिएगा। मेरी Internal ताकत क्या है, मार्केट की External बड़ी प्रॉब्लम क्या है, इन दोनों को जोड़ना है। तो अब प्री Play School में Franchisor Franchise का झगड़ा क्या था? बेचारा Franchise कमाता नहीं था और Franchisor चाहता है कि मैं इससे पैसा ले लूं। वहीं झगड़े चल रहे थे, डिस्प्यूट्स थे सारे रॉयल्टी के ऊपर, Franchise फी के ऊपर, Profit शेयरिंग के ऊपर। अच्छा, इसमें बात समझिए, Franchise दोनों तरफ से फंसा हुआ है। जब वो Franchise लेता है इसकी, तो भी उसके ऊपर मार पड़ती है, क्योंकि उसका खर्चा बढ़ जाता है, Franchisor को पैसे देना पड़ता है। और अगर फ्रेंचाइजी नहीं लेता है तो वो अकेला पड़ जाता है, तो भी फंस जाता है, क्योंकि अब वो अपना ब्रांड बिल्ड नहीं कर सकता, वो अकेला पड़ गया है, उसके पास तो केवल 50 ही बच्चे हैं। अब 50 बच्चों के अंदर किताबें, bags, toys, Montessori equipment, stationery, ये वो पर्सनल ब्रांडिंग की नहीं ला सकता। अब पर्सनल ब्रांडिंग की क्यों नहीं ला सकता? क्योंकि 50 बैग पर्सनल ब्रांडिंग के छापने महंगे पड़ते हैं। 50 सेट ऑफ किताबें अपनी ही School के नाम की, मान लो मेरा School है Vipin play school, Vivek Bindra play school. अब Vivek Bindra Play School का केवल 50 बच्चों के लिए जब मैं कस्टमाइज सब कुछ बनवाऊंगा महंगा पड़ता था, मैं कस्टमाइज सारी चीजें अरेंज करूंगा, बेस्ट चीज कम कॉस्ट पे महंगा पड़ता था। तो फ्रेंचाइजी दोनों तरफ से पिट रहा था, इसके पास जाए तो भी फंस गया, इसके पास नहीं जाए तो भी फंस गया, नहीं जाए तो सामान महंगा पड़ता था, इसके पास जाए तो सारा Profit ये ले जाता था। तो अब आपके लिए लेसन क्या है इसके अंदर, जिस जिसको नया बिजनेस शुरू करना है ना, थोड़ा मार्केट में कंज्यूमर बिहेवियर को स्टडी करना आना चाहिए कि एक्चुअली मार्केट में प्रॉब्लम क्या थी। मार्केट में प्रॉब्लम थी कि अगर खुद का School चलाना तो मैं सोर्सिंग नहीं कर सकता सस्ते में। उसके बाद फिर अनऑर्गेनाइज्ड मार्केट में और ज़्यादा तकलीफ है, जो बेचारे खुद का School चला रहे हैं वहां स्टूडेंट टीचर रेशियो ठीक नहीं होती है, वहां टीचर है कम, स्टूडेंट बैठे हैं बहुत सारे, तो उनको खाली admission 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 भरना है, क्वालिटी आ ही नहीं सकती। तो अनसर्टन अनऑर्गेनाइज शेड्यूल हो जाया करते थे वहां पे कि भाई कभी किसी समय कुछ पढ़ा दिया, किसी समय कुछ पढ़ा दिया, थोड़ा टीचर फ्री हुआ, मतलब मम्मी ही घर में टीचर होती थी, उन्होंने अपने बरामदे के अंदर पूरा School चला रही हैं, अब जरा आज खाना बनाने में देर हो गई तो उसके बाद शेड्यूल चालू किया। वो जो घरों के अंदर अनऑर्गेनाइज सिस्टम हो चुका है स्कूलों का, जो गाँव मोहल्ले के अंदर वहां पे एक आंटी जी घर में होती है वही अपना चलाती हैं, तो वहां पे एक लिमिटेशन आ जाती है क्रिएटिविटी की और ब्रेन के एक्सप्लोरेशन की। और अगर अनऑर्गेनाइज से थोड़ा ऑर्गेनाइज जाओ तो प्राइस टैग बहुत ऊंचा हो जाता है, बहुत महंगा पड़ता है। पर अगर वापस आप अनऑर्गेनाइज मार्केट में देखोगे ना तो वहां पे कोई क्वालिटी चेक करने वाला तो है ही नहीं, क्योंकि कोई इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट नहीं है, क्योंकि कोई ट्रेनिंग का बड़ा सपोर्ट नहीं। आंटी जी अपने घर में चला रही हैं, मोहल्ले के अंदर चला रही हैं, बरामदे में बिठा के बच्चों को वहीं पढ़ा रहे हैं, क ख ग च छ ज, वहीं दिक्कत आ रही है। अब उसके पास कोई ऑपरेशनल और मैनेजमेंट का स्किल नहीं है, वो ऑपरेशन रन करना आंटी जी नहीं जानती, उनको नहीं मालूम क्लीनलीनेस का क्या सिस्टम है, अटेंडेंस का क्या सिस्टम है, सिक्योरिटी कैसी होनी चाहिए, चेकलिस्ट क्या होनी चाहिए, चेकलिस्ट की कौन कौन से चेकलिस्ट, देखो चेकलिस्ट भी अलग अलग होते हैं, हर एक प्रकार की शीट होती है, वीकली करिकुलम क्या रहेगा, मेरा डेली प्लानर क्या रहेगा, मेरी एक्टिविटी शीट कौन सी होनी चाहिए, मैं सेलिब्रेशन की क्या आइटनरी होनी चाहिए, कौन सा सेलिब्रेशन 26 जनवरी 15 अगस्त तो सब मना लेते हैं, लेकिन छोटे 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 कई त्यौहार आते हैं, न्यूट्रिशन का बच्चों को कैसे प्लान बना के उनको खाना खिलाना है, और उनके खुद के धंधे के लिए भी मार्केटिंग प्लान भी नहीं है उनके पास में। तरह तरह की जो ऑपरेशंस की शीट होती है वो मालूम ही नहीं है। तो मैं फिर से framework पे लेकर के आता हूं। दो बातें थी framework की, एक Internal मेरी ताकत, एक External मार्केट की नई प्रॉब्लम, पुरानी प्रॉब्लम नहीं, नई प्रॉब्लम। अनऑर्गेनाइज्ड मार्केट के बारे में क्षितिज ने आकर के सीखा हमारे साथ एवरीथिंग अबाउट एंटरप्रेन्योरशिप में, और वहीं से नया बिजनेस प्लान तैयार हुआ जो पिछले डेढ़ साल के अंदर बहुत आगे निकला है। मेरी बात समझिएगा, ये क्या किया जी, इन्होंने कहा कि ऐसा School बनाते हैं जिसमें Franchise का पैसा लगे ही नहीं, लगभग नौ के बराबर वो काम चालू कर दे, और मैं ना रॉयल्टी लूंगा, ना Profit लूंगा, ना Franchise फी लूंगा, वो सारे झगड़े खत्म कर देता हूं और उसकी सोर्सिंग की प्रॉब्लम को खत्म करता हूं, क्योंकि मेरे पापा माल बनाते हैं। अब क्षितिज के पप्पा तो बना ही रहे थे दसियों साल से, वो क्या बना रहे थे, उन्होंने कहा जी तिहत्तर हजार रुपए में जुगाड़ लगा के हिसाब किताब जोड़ा, आना पाई आना पाई, तिहत्तर हजार रुपए में गांव मोहल्ले आंटी जी का जो pre-school था वो तिहत्तर हजार रुपए में ब्रांडेड pre-school चालू करेंगे। नाम रखा My Chhota School. एक हम क्या नाम रखा, नाम भी बड़ा अच्छा है अपना ना, Bada Business, ऐसा ही थोड़ा अंग्रेजी हिंदी मिक्स, My Chhota School. और My Chhota School के अंदर तिहत्तर हजार में Franchise चालू करी। कैसे करी? पापा ने पीछे से माल दिया, इन्होंने कर दिया फॉरवर्ड इंटीग्रेशन। इन्होंने दिया तिहत्तर हजार रुपए के अंदर, भाई आपको चाहिए फर्नीचर, प्लास्टिक की चेयर चाहिए, आपको टेबल चाहिए, आपको किताबें चाहिए, आपको स्वर किताबें चाहिए, व्यंजन किताबें चाहिए। स्वर व्यंजन समझते हैं ना, हाँ जी, स्वर क्या होते हैं, आ आ ई ई ओ ओ ओ, और जो वो व्यंजन क्या होते हैं जी, क ख ग च छ ज। उसके बाद फिर उनको fruit tray, vegetable tray, plastic tray, games खेलने के लिए, एजुकेशनल टैबलेट, टैबलेट भी देते हैं, साथ में उनको स्मार्ट क्लासेस बना के दे दी, बच्चों के लिए किट बनाई। अब बच्चों के किट में क्या क्या चाहिए वो पिताजी बना ही रहे हैं उनके लिए, उनको सारी किताबें चाहिए, उनको रिपोर्ट कार्ड चाहिए, उनको स्क्रैप बुक चाहिए, उनको उनको टी शर्ट्स चाहिए, बच्चियों को स्कर्ट्स चाहिए, उनको School का बैग चाहिए, उनको ग्रीटिंग कार्ड चाहिए, एस्कॉर्ट कार्ड चाहिए, आईडी कार्ड चाहिए। ये सारा का सारा अट्ठाईस सौ रुपये में बन गया। अब अट्ठाईस सौ रुपये में जब सारी चीजें बन गई तो इनकी कमाई उस अट्ठाईस सौ रुपये में, मेरी बात सुनिए, आपके मन में क्वेश्चन आएगा ये कमाते कैसे हैं? ये कमाते हैं उस अट्ठाईस सौ रुपये में, जो अब आपको My Chhota School का ब्रांडेड मिल गया, जहां सारे Franchise, आप एक्चुअली सामान Franchisor का खरीदते ही नहीं थे। पचास परसेंट Franchisor से सामान खरीदते थे क्योंकि सामान महंगा पड़ता था, पचास परसेंट बाजार से उठा के लाते थे, तो बच्चों के पास मिक्स्ड आइटम रहती थी। यहां अट्ठाईस सौ रुपये में सारी आइटम मिल गई, बच्चे के एक साल की पूरी किट बन गई। तो कंपटीशन इस मार्केट में नहीं घुस रहा था, ये मार्केट पूरी बची हुई थी। ये गांव मोहल्ले आंटी जी का Play School वाली मार्केट थी, ये Low Cost Market थी। इस मार्केट के अंदर घुस करके आज देखते ही देखते डेढ़ साल में तीन सौ School खोल दिए, क्योंकि कंपटीशन दस लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट लेता है, ये तिहत्तर हजार रुपए का लेता है। सो पेनिट्रेशन विदाउट कंपटीशन, मेरी बात समझिए, कम ऑन, क्या हाथ देखिए मेरा, पेनिट्रेशन विदाउट कंपटीशन। तो घर में जो आंटियां बैठी थी, औरतें जो बैठी थी, महिलाएं बैठी थी, पति बाहर काम करने जा रहा है, उन्होंने घर में Play School खोलना शुरू कर दिया। उनके लिए आसान हो गया, क्यों? केपेक्स नहीं लगा, कैपिटल एक्सपेंडिचर, ओपेक्स कम हो गया, ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर, अब Franchise फी, रॉयल्टी फी वगैरह तो कुछ देनी ही नहीं है। मैं आपको बताऊं, वैसे आप अपने घर में महिलाओं को वीडियो भेजिएगा ये, हुँ? आपके जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप में महिलाएं हैं उनको दिखाइएगा वीडियो ये, क्योंकि ये तीन सौ में से दो सौ सत्तर School तो खाली महिलाओं ने खोल दिए, आसान हो गया। और फिर ये तो थे फ्रेश Franchise, सबसे बड़ी ग्रोथ इनकी क्या हुई? Conversion and creation model. Conversion creation तो मैंने आपको बता दिया, अब है कन्वर्जन मॉडल। कन्वर्जन मॉडल क्या है? जो आंटी जी अपने मोहल्ले में School चला रही थी, उनसे अब अठहत्तर हजार रुपए भी नहीं ले रहे, उनसे केवल पच्चीस हजार रुपए ले रहे हैं। क्या? क्योंकि आंटी जी के पास बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर तो बना हुआ था, कुछ चीजें ऐड के पच्चीस हजार रुपए के अंदर उनको अपना ब्रांड नेम दे दिया My Chhota School. अब उनके पास सिस्टमैटिक चीजें आ गई, ऑर्गेनाइज्ड करिकुलम आ गया, इनका पूरा सिस्टम मिल गया, इनको एजुकेशनल टैबलेट और टेक्नोलॉजी का सपोर्ट दे दिया, उनको ऐसा ब्रांड नेम मिल गया जिसमें पूरा का पूरा सपोर्ट आने से आंटी जी को मतलब जो है ना अचानक उनके एडमिशन डबल हो गए। ये जो मैंने दो बार मोबाइल टैबलेट की बात करी, मैं जरा उसको मिस नहीं करना चाहता। जो डिजिटल कंटेंट बनाया वो किताबों के साथ कंप्लीटली मैप कर दिया। टीचर रहे ना रहे, बदले या ना बदले, वो डिजिटल पूरी तरह से मैप होने के कारण एक स्टैंडर्डाइज प्रोग्राम चलने लगा, खाली टीचर पे डिपेंडेंट नहीं रह गए। अच्छा, पेरेंट्स को इससे बहुत फायदा हुआ, क्योंकि जब My Chhota School का ब्रांड आया तो इन्होंने अपने सिस्टम बना दिए वहां पे। बोला भाई सीसीटीवी कैमरा के बिना मैं आपको Franchise दूंगा ही नहीं। रोस्टर बना बना के पेरेंट्स को भेज दिया। रोस्टर मतलब आज बच्चा क्या पढ़ेगा, आज बच्चा क्या सब्जेक्ट पढ़ेगा, डेली एक्टिविटी पेरेंट्स को व्हाट्सएप ग्रुप पर रिकॉर्ड कर करके भेजने लग गए। स्टूडेंट टीचर रेशियो मेंटेन हो गया, और जो फीमेल स्टाफ होगा वो पुलिस वेरीफाइड होगा। तो पेरेंट्स को बड़ी सिक्योरिटी होने लगी। और सारे के सारे सेंटर्स पे फायर इक्विपमेंट्स को जरूर लगाना है भाई, एक्सटिंग्विशर वहां पे होना चाहिए। कॉमन व्हाट्सएप ग्रुप से उनको सारे इंफॉर्मेशन मिलेगी। अब माँ बाप सोचते हैं यार रिनोन्ड नेम है My Chhota School, क्वालिटी है उसकी, प्रोडक्ट पे रेपुटेशन है उसके अंदर इन्वॉल्व। और छोटे गांव, तहसील, तालुका में वो सोचते हैं अरे दिल्ली का School है, My Chhota School ब्रांड, इनके तीन सौ School चल रहे हैं, तो वो अपने खुशी खुशी बच्चे को भेजते हैं। क्रिएटिव आइडियाज लाने पड़ते हैं जब खर्चा घटाना हो ना, आइडियाज आपके पास बड़े क्रिएटिव होने चाहिए, सोचना चाहिए। देखो दिमाग तभी खुलता है जब आप सोच लो बिना खर्चे के काम कैसे करूंगा। ये एवरीथिंग अबाउट एंटरप्रेन्योरशिप की बड़ी स्ट्रेंथ है जी ये। हाँ, इन्होंने भी क्या किया, कहते हैं कि जी अगर मेरे को School को सजाना है तो School को सजाने के लिए मैं मिक्की माउस लाऊंगा, डोनाल्ड डक लाऊंगा, फलाना कार्टून लाऊंगा और उसकी सारी पेंटिंग, पोस्टर बड़े बड़े लगाऊंगा, उसे खर्चा हो जाएगा। ऐसा कुछ करते हैं जी, व्हाइट बोर्ड जो अपने नोटिस बोर्ड होते हैं, पिनअप बोर्ड, उनमें बच्चों की ही सेलिब्रेशन की फोटो खींच के डाल दो, और बच्चा जो है जी बड़ा क्यूट सी फोटो होती है उसकी अलग अलग, और वो वहां जाकर के देखता है अब मेरी फोटो लगी हुई है, अपने आप को पहचानता है, रिकॉग्नाइज करता है, अपने साथ में दोस्तों की फोटो देखता है, उसी से वो पूरा कलरफुल हो जाता है एनवायरनमेंट। और उसको थोड़ा सा स्पाइस अप करने के लिए टीचर सारी फीमेल रखी। फीमेल महिलाओं का सॉफ्ट कॉर्नर होता है ना, उनका दिल बड़ा कोमल होता है, प्रेम से बात करती हैं बच्चों से, वो उत्साह इंकरेजमेंट हमेशा बना रहता है। एक्चुअली अगर आप ये पूरी Case Study देखो तो ये फॉरवर्ड इंटीग्रेशन की Case Study है। फिर से इसमें क्या है, पिताजी तो अपना काम कर ही रहे थे, ये डिटेल में घुस गए। इन्होंने देखा play school, pre school, pre nursery में बच्चे को चाहिए क्या, उसको सेल्फ सफिशिएंट बनाना है, उसका ब्रेन डेवलप कराना है, उसमें एंथुसियाज्म लाना है कि वो लाइफ लॉन्ग लर्निंग कर सके, उसके अंदर पेशेंस, कंसंट्रेशन, रेजिलियंस, थोड़ा टीम वर्क, थोड़ा respect for value for education, वो बिल्ड करने के लिए पहले छह साल उसकी लाइफ में बहुत क्रिटिकल होते हैं।
Pre primary education is the foundation for child journey. देखिए ये होलिस्टिक डेवलपमेंट हो गया तो बस गेम चेंज हो जाएगा। तो अपनी रिसर्च के अंदर इन्होंने देखा ये सब बिल्ड करना है, तो अब मैं करिकुलम को कैसे लेके आऊं, उसको इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पर लेके आऊं। एट मल्टीपल इंटेलिजेंस चाहिए होती है बच्चे को, आपको नहीं मालूम तो आप भी जरा ध्यान सुनिए, आपके घर में बच्चा होगा, एट तरह की इंटेलिजेंस चाहिए। एक वो क्या है, म्यूजिकल इंटेलिजेंस चाहिए, म्यूजिक स्मार्ट बनाना है उसको। फिर है इंटरपर्सनल यानी कि पीपल स्मार्ट बनाना है। फिर है इंट्रापर्सनल यानी कि सेल्फ स्मार्ट बनाना है बच्चे को। फिर उसके बाद है काइनेस्थेटिक यानी कि बॉडी स्मार्ट बनाना है। फिर उसके बाद लिंग्विस्टिक जिसको बोलते हैं कि वर्ड स्मार्ट बनाना है। फिर है नेचुरलिस्टिक मतलब यानी कि नेचर स्मार्ट बनाना, नेचर में क्या चल रहा है। फिर उसके बाद है लॉजिक, लॉजिक का मतलब है नंबर और लॉजिक स्मार्ट बनाना है। तो ये आठ इंटेलिजेंस इन्होंने बिल्ड करी, ये एट इंटेलिजेंस। अब इनको बिल्ड करने के लिए क्रिएटिविटी चाहिए। अब क्रिएटिविटी अगर हमने ला दिया पूरे कोर्स ऑर्डर के अंदर, तो घर में जो आंटी जी School चलाती थी उनको मजा आने लगा। आंटी जी पहले अपने हिसाब से चला रही थी अ आ ई ई, लेकिन अब उनको अभी थोड़ा सा सिस्टम आ गया उनके पास में। देखिए रूल क्या है, चिल्ड्रन, गोल्डन गोल्डन स्टेटमेंट है, children must be taught how to think not what to think. अगर बच्चे को समझ में आ गया मैं कैसे सोचूं, ये नहीं कि क्या सोचूं, तो अभी तो खाली वो रिपीट कर रहा था आ आ ई ई, लेकिन अब गेम्स ऐसी लेकर के आओ कि बच्चे को बताओ रोहित अभी ये नंबर वन है, यहां पे पैर रखो, नंबर टू जिगजैग, थ्री इधर, फोर इधर, फाइव इधर, सिक्स इधर, सेवन। तो हर बच्चे को वैसे चलाया, one two three four five six seven eight. इस ये बड़ा यूनिक तरीका था जिससे बच्चा जिगजैग चलने के कारण उसका यहां से हाउ टू थिंक वाला स्किल बिल्ड होने लग गया। देखिए अटेंडेंस लेने के तरीके बड़े यूनिक ला दिए। अटेंडेंस लेने का तरीका क्या है कि रोहित आप ऋषभ को बॉल पास करो, तो वो ऋषभ को बॉल पास करेगा, ऋषभ रितिका को करेगा, रितिका रेशमा को करेगी, रेशमा ऋतिक को करेगा, ऋतिक राकेश को करेगा, राकेश राहुल को करेगा, रणबीर को करेगा। ये सब एक दूसरे को बॉल पास करने से तब अटेंडेंस होती है उनकी। तो अटेंडेंस देने का तरीका ऐसा बना दिया, जिसने बॉल कैच करी उसकी अटेंडेंस हो गई। एक गोल्डन स्टेटमेंट एक और दे रहा हूं, logic will get you from A to B but imagination will take you everywhere. सुनिए मेरी बात, अगर केवल लॉजिक सिखा दिया ए से बी पे जाना, लेकिन अगर बच्चे को इमेजिनेशन सिखा दिया वो कहीं भी पहुंच सकता है। तो उसको इमेजिन कराने के लिए उसको चलने से पहले अलग अलग प्रकार के सरफेस बना दिए, जैसे सैंड पेपर लगा दिया नीचे, उसको सिखाया, प्लाईवुड लगा दिया तो उसको अलग टच दिया, नीचे मिट्टी रख दी अलग टच मिला, नीचे रग यानी कारपेट रख दिया अलग टच मिला, मैट यानी चटाई रख दी अलग टच मिला, फोम के पीसेस रख दिए अलग। ये मैं सारे अलग अलग एग्जाम्पल दे रहा हूं जिससे बच्चे को अलग अलग प्रकार से सोचने के बारे में सिखाया गया। मेरी बात समझिए, वर्ल्ड वाइड pre-school का मार्केट लगातार बढ़ता जा रहा है। इसका जो कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट है इकतीस परसेंट लगातार दो हज़ार इक्कीस तक बढ़ता चला जा रहा है। देखिए सारी बात से एक बात समझिए, क्षितिज बसीन सत्ताईस साल का लड़का मुझसे मेंटरिंग लेने के लिए आता रहा, मेरे साथ मिलकर के Case Study बनाया, एवरीथिंग अबाउट एंटरप्रेन्योरशिप अटेंड किया। ये छोटा सा यंग बच्चा कैसे आज एक के बाद एक, एक के बाद एक रोज एक नया School खोल रहा है, हर दूसरे दिन एक नया School खोल रहा है। क्यों? क्योंकि बिजनेस के framework सीखे आकर के। मैं अपनी तारीफ इसमें थोड़ी सी इसलिए करूंगा क्योंकि एवरीथिंग अबाउट एंटरप्रेन्योरशिप एक ऐसा प्रोग्राम है जो एक्चुअली बिजनेस का सेंस ओपन कर देता है एक आदमी के लिए। मजा आ रहा है ना आपको क्षितिज को देख करके? उसको समझ आ गया था CAGR, कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट इकतीस परसेंट का, लगातार मार्केट ग्रो कर रही है, नई प्रॉब्लम ढूंढनी है, नई प्रॉब्लम सॉल्व करनी है अपनी ताकत के माध्यम से। एक बात समझिए, नए School भी खुल रहे हैं क्योंकि एंट्री कॉस्ट नहीं है, बहुत सस्ता खुल रहा है। दूसरों के Franchise इनके साथ कन्वर्ट हो रहे हैं क्योंकि उनकी कोई रिपीटेटिव कॉस्ट नहीं है। उसके बाद उनको ना Franchise देनी है ना रॉयल्टी देनी है, वो भी जुड़ते चले जा रहे हैं। क्षितिज इसीलिए लगातार ग्रो कर रहा है। आ, वैसे तो आपको My Chhota School का Franchise लेने की इच्छा हो तो आप इनसे बात करिए, अपना भी इतने कम पैसों के अंदर School खोल सकते हो आप। और हाँ, अगर आप भी क्षितिज की तरह एक इंटेलिजेंट और स्केलेबल बिजनेस बिल्ड करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, आपको एवरीथिंग अबाउट एंटरप्रेन्योरशिप ज्वाइन करना है। यही वो बिजनेस प्रोग्राम है जहां से इसी प्रकार के एंटरप्रेन्योर खड़े हो रहे हैं, इसी तरह के बिजनेस बड़े हो रहे हैं। अगर आप भी करना चाहते हैं Bada Business, ये है बोर्ड लाइन नंबर, दुनिया का सबसे अफोर्डेबल प्रोग्राम। ये वो प्रोग्राम है कि नर्सरी के School की फीस से भी कम फीस हमने रखी है इसकी। आप एक काम करिए, आप फोन करके काउंसलर से बात करिए, मेरा ये बिजनेस है, मुझको क्या मदद मिल सकती है। और रिक्वेस्ट करूंगा, क्षितिज जो 27 साल का यंग एंटरप्रेन्योर लगातार School पे School खोलता जा रहा है, ऐसी इंस्पिरेशनल स्टोरी आपको लगता नहीं पूरे देश को पता लगनी चाहिए। हो सके तो व्हाट्सएप पे डाउनलोड करके शेयर करिए, नहीं तो यूट्यूब का लिंक सबको शेयर करिए। कई लोगों में ऐसी ताकत जाग जाएगी, और मेरे साथ तो वैसे भी ताकत बढ़ी जाती है मेरा वीडियो देख करके। सब्सक्राइब अगर आपने किया है, दूसरों से क्यों नहीं कराया अभी तक? शेयर करिए वीडियो, उनको बोलिए वो भी सब्सक्राइब करके ऐसे बिजनेस सेशन से। नीचे कॉमेंट बॉक्स में आज मैं जानना चाहता हूं और कौन सी बिजनेस प्रॉब्लम को सॉल्व करूं। लाइक करिए, उत्साह बढ़ाइए, कम से कम 2 लाख लाइक। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, सोशल मीडिया पे हमको फॉलो करने के लिए नीचे लिंक्स दिए हुए हैं, कम ऑन, वहां मैं कई न्यूज देता रहता हूं। सोशल मीडिया पे हमको फॉलो करने के लिए आप सबका।